नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, अभी हम जो नौवीं क्लास की माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक है सामाजिक विज्ञान की, उसमें राजनीति विज्ञान का चैप्टर पढ़ रहे हैं, भारत का राजनीतिक विकास। तो ये राजनीतिक विकास का सेकंड चैप्टर है। इससे पहले भी हमने जो है वीडियो इसका अपलोड किया था। तो आज हम आगे पढ़ेंगे और इसके साथ ही आपको एक क्वेश्चन का जवाब देना है कि जवाब क्वेश्चन ये है आपका कि रियासती विभाग की स्थापना कब की गई थी। क्वेश्चन फिर से सुनिएगा कि रियासती विभाग की स्थापना कब की गई थी। तो इस क्वेश्चन का जवाब है वो आपको कमेंट करके बताना है। तो आगे पढ़ते हैं हम। तो हमने पहले इसमें जो क्या रियासतें थी, क्या सिस्टम था वो देखा था, और इसमें एक रियासत है उसके बारे में आ गया था कश्मीर के बारे में। अब हम आगे पढ़ते हैं हैदराबाद का एकीकरण। हैदराबाद कश्मीर के बाद दूसरी सबसे बड़ी रियासत थी जो दक्कन के पठार में थी और चारों ओर से भारतीय भूभागों से घिरी हुई थी। यहां पर स्वतंत्रता के समय निजाम मीर उस्मान अली का शासन था। हैदराबाद की आबादी में 85, 85% से अधिक हिंदू थे, लेकिन सेना, पुलिस और प्रशासन में मुसलमानों का दबदबा था। तो जो जनता है, पिचासी परसेंट से ज्यादा जनता है वो हिंदू थी, लेकिन वहां का जो नवाब है वो क्या था, मुस्लिम। और सेना, पुलिस, प्रशासन तो उनमें भी फिर ज्यादातर मुसलमान ही थे। निजाम इस मुस्लिम प्रशासनिक शक्ति और जिन्ना की सहायता से के आश्वासन के बाद स्वतंत्र राज्य की स्थापना के सपने देख रहा था। तो जिन्ना जो है मोहम्मद अली जिन्ना, जो कि फाउंडर ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है, तो मोहम्मद अली जिन्ना है वो, उसने कई रियासतों को अपनी तरफ मिलाने का, भड़काने का प्रयास किया था। जब आप राजस्थान का एकीकरण पढ़ते हैं तो उसमें देखते हैं कि जोधपुर रियासत थी, महाराजा हनुमंत सिंह, तो ये भोपाल नवाब, ये जिन्नार, इन्होंने हनुमंत सिंह से मुलाकात भी कर ली थी कि भाई तुम हमारी तरफ ही मिलोगे, हम तुम्हें ये चीजें देंगे और वो देंगे और ये और वो, तो इस तरह की कोशिशें लगातार कर रहे थे। जब माउंटबेटन ने हैदराबाद को संविधान सभा में शामिल होने की सलाह दी, तब उन्होंने कहा कि उन पर दबाव डाला गया तो वे पाकिस्तान में शामिल होने पर गंभीरता से विचार करेंगे। यहां तक कि निजाम ने हैदराबाद के मामले को भारत के खिलाफ यूएनओ में ले जाने का प्रयास भी किया। इसी बीच हैदराबाद में रजाकार नामक उग्रवादी मुस्लिम सांप्रदायिक संगठन तैयार हुआ, जिसने बड़े पैमाने पर अत्याचार प्रारंभ किए। इस तरह रजाकारों ने हैदराबाद के विलय के सवाल को सांप्रदायिक समस्या के रूप में रूपांतरित कर दिया। तो जो ये नवाब था ये मिलने को तैयार था नहीं भारत में, और कैसे क्या रहना चाहता था, स्वतंत्र रहना चाहता था। आज इस तरह से हिंदुस्तान के अंदर आप कल्पना करके देखिए कि इस तरह से हैदराबाद बीच में हो और वो अगर स्वतंत्र देश होता तो भारत की क्या स्थिति होती? तो बड़ी बुरी स्थिति होती। तो नवाब जो है वो मिलने को तैयार नहीं था। और यहाँ पर यह आपसे पूछ सकता है कि उग्रवादी मुस्लिम सांप्रदायिक संगठन, ये रजाकार, ये टर्म आपसे पूछ सकता है वो किस संदर्भ में है, कहाँ थी, क्या थी, कौन था इसमें, तो ये आपसे पूछ सकता है। तो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये नाम काफी महत्वपूर्ण है। तो हैदराबाद के विलय के सवाल को इन्होंने सांप्रदायिक समस्या के रूप में रूपांतरित कर दिया। दूसरी ओर ऐसी खबरें भी आने लगी कि निजाम ब्रिटिश एजेंटों के माध्यम से पाकिस्तान से हथियार प्राप्त कर रहा है। हैदराबाद से बड़ी संख्या में जनता के पलायन से पड़ोसी राज्य मद्रास, तमिलनाडु पर भार बढ़ गया। अब जनता जो है अत्याचार हो रहा था, और लेकिन जो जनता की डिमांड क्या थी, जनता तो भारत में ही मिलना चाहती थी, लेकिन नवाब नहीं चाहता था। तो जनता जो है किस तरफ जा रही थी, मद्रास की तरफ, तमिलनाडु की, उधर भार ज्यादा बढ़ने लगा। इन सब बातों के कारण सरदार पटेल ने इंतजार करने की बजाय निर्णायक कार्रवाई करने का फैसला किया। सरदार पटेल ने निजाम के खिलाफ सैनिक कार्रवाई करना तय किया और इसकी अनुमति हेतु मंत्रिमंडल की बैठक बुलाने का प्रधानमंत्री पंडित नेहरू से आग्रह किया। बैठक में सरदार पटेल ने हैदराबाद पर आक्रमण की योजना प्रस्तुत की। प्रधानमंत्री यानी जो जवाहरलाल नेहरू है उन्होंने इस पर शंका व्यक्त की। तो पटेल ने इस कार्यवाही को आवश्यक बताते हुए कहा कि यदि अपने पेट का यह फोड़ा निकालकर हम फेंक नहीं देंगे तो स्वयं अपनी कब्र खोदने का काम करेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह से भारत के बीच में ये इस तरह यहां हैदराबाद होती और एक स्वतंत्र देश होता अगर आज ये, तो चारों ओर भारत होता, तो क्या भारत कितना जो है हमेशा के लिए समस्या रहती। जब पाकिस्तान साइड में होकर के भारत के लिए इतनी समस्या क्रिएट करता है तो भारत के बीचों बीच, जैसा कि इन्होंने क्या कहा सरदार पटेल ने, यदि हम अपने पेट का यह फोड़ा, तो पेट के फोड़े के समान ही था ये, अगर इसको फेंक नहीं देंगे तो स्वयं अपनी कब्र खोदने का काम करेंगे। तो 13 सितंबर 1948 को भारतीय सेना ने हैदराबाद पर तीन ओर से हमला किया। इस हमले को ऑपरेशन पोलो नाम दिया गया। पोलो का खेल काफी लोकप्रिय है वहां पे हैदराबाद में, तो इसको ऑपरेशन पोलो का नाम दिया गया। निजाम के सैनिक एक दो दिन में ही मोर्चा छोड़कर भागने लगे। रजाकारों ने भी चार दिन में समर्पण कर दिया। इस लड़ाई में भारतीय सेना के 42 जबकि 2000 रजाकार मारे गए। कि इसमें भारतीय सेना के कितने सैनिक जो है शहीद हुए, तो बयालीस फोर्टी टू और जबकि 2000 से ज्यादा रजाकार मारे गए। 17 सितंबर 1948 को निजाम ने हैदराबाद रियासत के भारत में विलय को स्वीकार कर लिया। तो 17 सितंबर 1948 में जाकर के और निजाम जो है इसने हैदराबाद रियासत के भारत में विलय को स्वीकार किया। सरदार पटेल ने हैदराबाद जाकर निजाम से विलय पत्र पर हस्ताक्षर करवाए। पटेल ने कहा, निजाम समाप्त हो गया है, भारत में सीने का कैंसर फोड़ा हमने मिटा दिया है।
तो यहाँ सैनिक कार्रवाई से और है जो कश्मीर है, वहाँ आप जानते हैं कि विलय पत्र पर हस्ताक्षर महाराजा हरि सिंह ने कर दिए थे और यहाँ पर जो है ये सैनिक कार्रवाई से इसे मिलाया गया। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की दृढ़ता, दूरदर्शिता और साहस के परिणाम स्वरूप हैदराबाद का भारत में एकीकरण संभव हुआ। तो ये चीजें देखिए, उस वक्त जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल को आप जानते हैं कि आज भी क्या कहा जाता है, लोह पुरुष कहा जाता है। तो किस तरह से बिल्कुल सामने सेना लेकर के तैयार हो गए थे लोग, ये नवाब तैयार हो गया था और भी कई स्थानों पर ऐसा हुआ। जब आप राजस्थान का एकीकरण पढ़ते हैं उस समय भी कई रियासतें हैं जो राजस्थान में मिलने को, जो भारत में मिलने को तैयार नहीं थी। तो यहाँ तो बहुत बड़ी समस्या थी हैदराबाद जैसी इतनी बड़ी रियासत। हैदराबाद से मतलब आज सिर्फ आज वाला सिर्फ हैदराबाद शहर ही मत समझना आप, हैदराबाद में ये पूरा आंध्रा और ये पूरा बहुत बड़ा क्षेत्र आता था, एक प्रकार से दक्षिण समझ लो आप पूरा हैदराबाद, इतनी बड़ी रियासत थी हैदराबाद। तो, तो इसलिए सरदार वल्लभ भाई पटेल को लोहे पुरुष कहा जाता है। जूनागढ़ का भारत में विलय। जिन रियासतों का 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस तक भारत में विलय नहीं हो सका था उनमें जूनागढ़ भी शामिल था, जो कि आजकल के गुजरात राज्य में स्थित है। स्वतंत्रता के समय जूनागढ़ का नवाब मोहब्बत खान था, जबकि अधिकांश जनता गैर मुस्लिम थी। तो यहाँ भी वही प्रॉब्लम थी कि नवाब भले ही मुस्लिम हो, लेकिन जनता जो है वो गैर मुस्लिम, यानी जनता ज्यादातर क्या थी, हिंदू थी। और यही स्थिति कहाँ की थी, यहाँ की हैदराबाद की। तो नाम क्या है नवाब का, मोहब्बत खान। पवित्र सोमनाथ मंदिर और जैन तीर्थ गिरनार जूनागढ़ रियासत में आते थे। तो कितना महत्वपूर्ण सोमनाथ मंदिर, भारत की आन बान शान, तो वो सोमनाथ मंदिर और जैन तीर्थंकर था गिरनार, तो ये जूनागढ़ रियासत में आते थे। ये बेरावल इस रियासत का प्रमुख बंदरगाह था। तो बे बेरावल जो है ये इस रियासत का बंदरगाह था। उन्नीस सौ सैंतालीस में ही शहनवाज भुट्टो जूनागढ़ का दीवान बन गया, जो मुस्लिम लीग के नेता व पाकिस्तान के संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना का रिश्तेदार था। तो जिन्ना का ये कौन था, रिलेटिव था। कौन, शाहनवाज भुट्टो। और ये भुट्टो क्या बन गया, जूनागढ़ का दीवान बन गया। अपने दीवान के कहने पर नवाब ने अपनी रियासत का पाकिस्तान में विलय करने की घोषणा की। आप जानते हैं इधर वैसे भी पाकिस्तान है, इधर ये सोमनाथ की तरफ और इधर जो जूनागढ़ इस तरफ क्या है, पाकिस्तान है, पाकिस्तान की बॉर्डर लगती है गुजरात के। तो पाकिस्तान ने 13 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को जूनागढ़ के पाकिस्तान में विलय को स्वीकार कर लिया। पाकिस्तान यही चाहता था कि जूनागढ़ है वो भारत में मिल जाए, सॉरी जूनागढ़ जो है वो पाकिस्तान में मिल जाए। ये मिल गया। तो 13 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान ने विलय को स्वीकार कर लिया कि बिल्कुल वेलकम वेलकम आओ।
पाकिस्तान, ये वास्तव में पाकिस्तान जूनागढ़ का इस्तेमाल जम्मू कश्मीर पर सौदेबाजी में करना चाहता था। पाकिस्तान द्वारा जूनागढ़ के विलय को स्वीकार करने की घटना ने सरदार पटेल को काफ़ी आक्रोशित किया। सरदार ने जूनागढ़ के दो अधीनस्थ राज्यों मांगरोल और बाबरियाबाद का भारत में विलय करने के लिए सैनिक टुकड़ी भेज दी। इसके अधीनस्थ जो राज्य थे जूनागढ़ के मांगरोल और बाबरियावास, दूसरी ओर जूनागढ़ में नवाब के खिलाफ बड़ा लोकप्रिय आंदोलन प्रारंभ हो गया, क्योंकि जनता जो है वो कहाँ मिलना चाहती थी, वो भारत में ही चाहती थी। तो इन सबसे घबराकर नवाब जो है वो कहाँ भाग गया, पाकिस्तान भाग गया। कुछ समय बाद दीवान शाहनवाज जूनागढ़ का प्रशासन भारत को सौंपने को मजबूर हो गया। भारत सरकार ने अपनी वैधानिक स्थिति मज़बूत करने के लिए फरवरी 1948 में जूनागढ़ में जनमत संग्रह करवाया गया, जिसके परिणाम स्वरूप उसका भारत में विलय हो गया। तो कि अब ये चलो कि ठीक है, ऐसा करते हैं, जूनागढ़ में क्या करवा लेते हैं, जनमत संग्रह करवा लेते हैं कि यहाँ की जनता क्या चाहती है। तो जनता तो भारत में ही मिलना चाहती थी। तो जनता जो है वो भारत में उन्होंने अपना वोट दिया कि साहब हम तो भारत में मिलना चाहते हैं। तो फिर फरवरी 1948 में जूनागढ़ में जनमत संग्रह करवाया और जिसके बाद परिणाम स्वरूप जूनागढ़ का भारत में विलय हो गया। तो आप सोचिए अगर ये जूनागढ़ उधर मिल जाता तो ये सोमनाथ टेंपल, ये सब चीज़ें उधर किसके पास चली जाती? पाकिस्तान की तरफ़। और उधर है समुद्र। तो जब इतना इस तरह का हिस्सा पाकिस्तान में हो जाता तो फिर तो डायरेक्ट भारत से पाकिस्तान का ऐसा संपर्क हो जाता कि भारत के लिए हमेशा के लिए और ज़्यादा मुश्किल होती। इस तरह जम्मू कश्मीर, हैदराबाद के बाद जूनागढ़ तीसरी ऐसी रियासत जी जो सरदार पटेल के अदम्य साहस के परिणाम स्वरूप भारत में शामिल हुई, इसलिए पटेल को आधुनिक भारत का निर्माता अथवा लोहा पुरुष कहा जाता है। तो आप देख रहे हैं कि किस तरह से कहीं सैनिक कार्रवाई से, कहीं समझाने का काम किया, कहीं किसी तरीके से येन केन प्रकरण करके सबको तैयार कर लिया और भारत में उनको मिला लिया। तो इसीलिए सरदार पटेल को हम क्या कहते हैं? लोह पुरुष कहते हैं, आधुनिक भारत का निर्माता या लोह पुरुष कहा जाता है। गोवा व पांडिचेरी का भारत में विलय। साम्राज्यवाद व उपनिवेशवाद का विरोध स्वतंत्र भारत की प्रमुख नीति थी। इसका स्वाभाविक परिणाम यह था कि भारत अपनी उस ज़मीन पर फिर से दावा करता जो विदेशों के कब्जे में थी। देखिए, भारत आज़ाद हो गया, लेकिन अभी भी पुर्तगाली और जो फ्रांसीसी हैं, उनका यहाँ अधिकार था, कोई स्थानों पे था। सबसे पहले भी पुर्तगाली आए थे और सबसे लास्ट में भी यहाँ से पुर्तगाली गए। अंग्रेज़ों के चले जाने के बाद भी गोवा पर पुर्तगाल का कब्जा था, जबकि पांडिचेरी, जो वर्तमान में पुदुचेरी कहते हैं, वहाँ पर किसका अधिकार था? फ्रांस का आधिपत्य बरकरार था।
तो पुदुचेरी पे फ्रांस का और गोवा पर पुर्तगालियों का। भारत की स्वतंत्रता के तुरंत बाद इन क्षेत्रों के लोगों ने अपनी आज़ादी व भारत में विलय की मांग प्रारंभ की और इसके लिए आंदोलन प्रारंभ किए। देखिए, जनता भी देखिए क्या है, जनता की दिलों की इच्छा क्या थी? जनता भी यही चाहती थी, जनता को भी सही गलत का फ़र्क पता था। इतने वर्षों तक यहाँ किसका अधिकार था? जैसे गोवा है, इस पे पुर्तगालियों का, और पांडिचेरी वाला जो हिस्सा था, इस पे फ्रांसीसियों का। लेकिन जनता जो है वो क्या चाहती थी कि साहब हमें तो भारत में मिला दो। मद्रास आंदोलन प्रारंभ किए। उन्नीस ईस्वी में पांडिचेरी में माहौल बहुत तनावपूर्ण हो गया। भारत में विलय के लिए व्यापक आंदोलन उठ खड़ा हुआ। मद्रास यानी वर्तमान चेन्नई में फ्रांसीसी दूतावास के सामने हर रोज प्रदर्शन होने लगे। एक नव, ये नवंबर उन्नीस में फ्रांस ने पांडिचेरी को भारत को सौंप दिया, जिसका लोगों ने व्यापक स्वागत किया। तो चौपन में फ्रांस ने पांडिचेरी को सौंप दिया। उन्नीस में गणतंत्र दिवस में पहली बार राजपथ पर पांडिचेरी की झांकी निकाली गई। इस तरह पांडिचेरी का शांतिपूर्ण रूप से भारत में विलय हो गया। तो ये जब 26 जनवरी को आप मनाते हैं 26 जनवरी भारत का गणतंत्र दिवस तो जो राजपथ है उस पर कभी भी देख लीजिएगा, जो झांकियाँ निकलती है, उसमें सारे भारत के राज्य, यूटी, इन सब की झांकियाँ निकलती है। जैसे जब राजस्थान का नंबर आएगा तो राजस्थान में आप देख लीजिएगा, यहाँ का जो नृत्य है घूमर, प्लस यहाँ की जो राजस्थान की जो ड्रेस है, जैसे राजस्थान के जो किसान है, धोती, कुर्ता, साफा तो इस तरह के पहने वेर, रेगिस्तान बनावार, इस तरह से झांकियाँ निकलती हैं। तो आप देखते ही पहचान जाओगे कि ये क्या है, आपनो राजस्थान। लेकिन पुर्तगाली गोवा विलय की मांग पर ध्यान नहीं दे रहे थे। वे गोवा को तब तक अपने पास रखना चाहते थे जब तक ऐसा संभव हो। गोवा के पुर्तगाली तानाशाह ओलिविरा सालाजर ने सलाजार ने गोवा को पूरब की पुरातन धरती पर पश्चिम का प्रकाश, पूरब की पुरातन धरती पर पश्चिम का प्रकाश, वह पुर्तगाली अन्वेषण का एक प्रतीक बताते हुए खाली करने से मना कर दिया कि साहब इसे तो हम खाली नहीं करेंगे, हम ही आए थे और हम ही यहाँ पर रहेंगे। गोवा के अलावा दमन, दादर, नागर हवेली भी पुर्तगाल के अधीन थी। तो ये जो दमन है, दादर है, नागर है, यहाँ पुर्तगालियों के अधीन थी ये चीजें। आज जो यूटी के रूप में आप देखते हैं। वर्ष उन्नीस में जन आंदोलन के परिणाम स्वरूप दमन, दादर और नागर हवेली पर नियंत्रण हो गया। गोवा में बड़े पैमाने पर आंदोलनकारियों को जेल में डाल दिया गया। एक दशक तक भारत पुर्तगाल से अनुनय करता रहा, यानी रिक्वेस्ट करता रहा कि भाई पुर्तगालियों तुम जाओ, तुम्हारा देश उधर है, क्यों फालतू यहाँ बैठे हो। अनुनय का मतलब होता है रिक्वेस्ट करना कि मान जाओ, मान जाओ, मान जाओ, नहीं माने। आखिर 1961 में भारतीय सेना को गोवा मुक्ति हेतु भेजा गया। ऑपरेशन विजय के नाम से दो दिन के अंदर ही सेना का गोवा पर कब्जा हो गया।
स्थानीय जनता ने सेना को पूरा साथ दिया। फलतः है गोवा के पुर्तगाली गवर्नर ने बिना शर्त समर्पण कर दिया। तो इस तरह 1961 ईस्वी के अंत में गोवा का भारत में विलय हुआ। उल्लेखनीय है कि नेहरू सरकार पर काफ़ी समय से जनसंघ, स्वतंत्र पार्टी आदि ने गोवा मुक्ति का दबाव बना रखा था। अतः सरकार के लिए यह कारती, यह कार्रवाई आवश्यक थी। तो जो नेहरू सरकार थी उस पर जनसंघ है, स्वतंत्र पार्टियाँ हैं, इन्होंने गोवा मुक्ति का दबाव बना रखा था कि साहब कार्रवाई करो, कार्रवाई कर रहे हो, आप इधर ध्यान नहीं दे रहे, जनता इधर मिलना चाहती है। तो फिर जब सब, और प्लस जनता की डिमांड, दूसरी पार्टी, दूसरे लोग, सबकी यही डिमांड, बड़े बड़े अच्छे नेता थे उनकी डिमांड कि इसको भारत में शामिल किया जाए, तब जाकर के कार्रवाई हुई और पुर्तगाली यहाँ से निकल गए। तो भारत में सबसे पहले भी पुर्तगाली आए थे और सबसे लास्ट में भी कौन गए? पुर्तगाली गए। हालाँकि बीच में शासन एक प्रकार से भारत पर अंग्रेज़ों का ही था, लेकिन ये कुछ हिस्से हैं, गोवार है तो ये पुर्तगालियों के कब्जे में थे। तो ये चीजें आप ध्यान में रखिएगा। तो इस प्रकार से जो पांडिचेरी पुदुचेरी है उसको मिलाया गया और ऑपरेशन विजय के नाम से दो दिन के अंदर ही सेना का गोवा पर कब्जा हो गया, तो गोवा को भी मिला लिया गया। तो इस तरह 1961 ईस्वी के अंत में गोवा का भारत में क्या हो गया? विलय हो गया। अब आगे है राजस्थान का एकीकरण। ये बहुत बार आ चुका है, हमने कई बार पढ़ा है इसको, एक बार और देख लेते हैं। ऐतिहासिक दृष्टि से राजस्थान का विशेष महत्व रहा है। यहाँ के विभिन्न यशस्वी शासकों ने मध्यकाल में आक्रांताओं के विरुद्ध न केवल राजनीतिक प्रतिरोध को ज़िंदा रखा, अपितु गौरवशाली पानम सांस्कृतिक परंपरा को भी अक्षुण्ण बनाए रखने का कार्य किया। स्वतंत्रता के समय अजमेर मेरवाड़ा को छोड़कर पूरा राजस्थान रियासतों में बंटा हुआ था। उस समय राज्य में 19 रियासतें, तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश था। कौन सा केंद्र शासित? अजमेर मेरवाड़ा। राजस्थान की जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर आदि प्रमुख रियासतों की सीमाएँ नव स्थापित पाकिस्तान से लगती थी और पाकिस्तान द्वारा इन राजाओं को अनेक प्रलोभन भी दिए जा रहे थे कि वे अपना विलय पाकिस्तान में करें। इसलिए इन रियासतों का विलय अत्यंत संवेदनशील मामला था, जिसे लोहा पुरुष पटेल ने कुशलतापूर्वक पूरा किया। तो ये जैसे इधर ये जोधपुर वगैरह हैं, ये कई रियासतें जैसलमेर, बीकानेर किससे टकरा रही थी? पाकिस्तान से। तो पाकिस्तान ने जैसे जोधपुर रियासत है, जैसलमेर, तो इनको क्या अपनी तरफ़ मिलाने का प्रयास किया था पाकिस्तान ने। और हनुमंत सिंह जी जो हैं जोधपुर के, वो पहले भारत की तरफ़ आ भी गए थे, लेकिन बाद में फिर से उनको इन्होंने इस तरह से दिमाग खराब किया कि नहीं नहीं आप हमारी तरफ़ आओ, तो कई उठापटक चलेगी। राजस्थान के एकीकरण उसके वर्तमान स्वरूप को आने का कार्य लगभग आठ वर्ष सात माह में सात चरणों में पूरा हुआ। इसका पूरा सही उत्तर है आठ वर्ष सात माह और चौदह दिन। आठ वर्ष सात माह और चौदह दिन के अंदर जो है वो सात चरणों में पूरा हुआ।
सबसे पहला आता है मत्स्य संघ। राजस्थान एकीकरण के प्रथम चरण में मत्स्य संघ का निर्माण हुआ अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और नीमराना जो ठिकाना है। क्षेत्र भौगोलिक समानता लिए हुए था, अतः इनको मिलाकर संघ बनाने का प्रस्ताव रखा गया। इसका नाम मत्स्य संघ रखा गया, जो महाभारत काल में उस क्षेत्र का नाम भी था। तो 18 मार्च 1948 को इस संघ का केंद्रीय मंत्री एन वी गाडगिल ने उद्घाटन किया। धौलपुर शासक को राजप्रमुख और शोभाराम कुमावत को इसका प्रधानमंत्री बनाया गया और अलवर को क्या बनाया गया? राजधानी। तो ये एकीकरण तो अब तक बहुत बार आया है, हमारे सिक्स से टेंथ के अंदर अलग अलग चैप्टर में इतिहास के अंदर भी पढ़ा है और ये ज्योग्राफी वाले पोर्शन आए हैं, उधर भी ये आया है, तो ये बहुत बार आपने पढ़ लिया है। पहला जो चरण है वो मत्स्य संघ था 18 मार्च 1948 को। उद्घाटन एनवी गाडगिल और राजप्रमुख कौन थे? धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह और शोभाराम कुमावत है, ये बनाया गया प्रधानमंत्री। तो अलवर को क्या बनाया गया? राजधानी बनाया गया। नेक्स्ट आता है पूर्वी राजस्थान। इस चरण में नौ रियासतों बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, कोटा, बूंदी, झालावाड़, किशनगढ़, शाहपुरा, टोंक को मिलाकर पूर्वी राजस्थान का गठन किया गया, जिसका उद्घाटन 25 मार्च 1948 को गाडगिल ने किया। कोटा के शासक को राजप्रमुख भीम सिंह जो थे और गोकुललाल असावा को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। कोटा को राजधानी बनाया गया। तो यह आपका दूसरा चरण पूरा होता है पूर्वी राजस्थान का। इसमें नौ रियासतें थी, वो एक लोकप्रिय फॉर्मूला है इसका, बाबू झाड़ू की को परसाटो। तो इस नाम में नौ रियासतें आ जाती है पूरी। उद्घाटन 25 मार्च 1948 को एनवी गाडगिल, नरहरि विष्णुदास गाडगिल थे। कोटा के शासक को राजप्रमुख और गोकुललाल असावा को प्रधानमंत्री। और कोटा को क्या बनाया गया? राजधानी। इसके बाद आता है संयुक्त राजस्थान। मेवाड़ महाराणा पूर्वी राजस्थान के गठन से पूर्व ही विलय के लिए तैयार थे। तो मेवाड़ महाराणा शुरू से ही तैयार थे। 11 अप्रैल 1948 को मेवाड़ ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर कर दिया। पूर्वी राजस्थान में मेवाड़ को मिलाकर संयुक्त राजस्थान का गठन हुआ, जिसका उद्घाटन 18 अप्रैल 1948 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया। तो चूँकि मेवाड़ इतनी मानी हुई एक मान सम्मान में और पूरी सबसे प्राचीन रियासत थी, तो इस बार खुद जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी इसके उद्घाटन के लिए आते हैं। मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी को राज प्रमुख और माणिक्यलाल वर्मा को प्रधानमंत्री बनाया गया। उदयपुर को संयुक्त राजस्थान की राजधानी बनाया गया। तो भूपाल सिंह जी इसमें राज प्रमुख बने, माणिक्यलाल वर्मा जी जो वो क्या बने? प्रधानमंत्री।
और उदयपुर क्या बनी? संयुक्त राजस्थान की राजधानी। फिर आता है वृहत राजस्थान, यानी बड़ा राजस्थान। तो अभी भी जो चार बड़ी रियासतें थी, ये ट्रिपल जे और बी कौन कौन सी? जयपुर, जैसलमेर, जोधपुर और बीकानेर। तो ये चारों मिलेगी इसमें। मेवाड़ के विलय के बाद शेष राज्यों का विलय आसान हो गया। और ये देखिए, बाकी कई रियासतें थी, उन्होंने रिक्वेस्ट की थी मेवाड़ से कि आप मत मिलना, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। वो इसलिए कह रहे थे क्योंकि उनको पता था कि अगर मेवाड़ मिल गया तो मान सम्मान के अंदर पूरे राजस्थान में सबसे टॉप रियासत कौन थी? मेवाड़ थी। तो सबका यही था कि अगर मेवाड़ मिल गई तो फिर हमें मिलना ही पड़ेगा। तो इसलिए वो कर रहे थे। और इस चीज़ से मतलब मैं आपको हल्दी घाटी के अंदर अगर आप पहुंचो उस समय पंद्रह में तो अकबर महाराणा प्रताप को झुकाना क्यों चाहता था? कई कारण है। जब आप डिटेल में और चीज़ अच्छे से समझते हो तो अकबर का महाराणा प्रताप को झुकाने का एक सबसे बड़ा कारण जो था कि आप अधीनता स्वीकार कर लो। युद्ध तो पंद्रह क्षेत्र में हुआ, उससे पहले अकबर ने चार दूत भी भेजे थे, वो भी आप पढ़ चुके हैं। लेकिन अकबर ये क्यों कर रहा था? वो क्यों अधीनता स्वीकार करवाना चाहता था पहले चार दूत भेजे समझाने के लिए? वो इसलिए चाह रहा था क्योंकि आप जानते हैं कि महाराणा प्रताप के समय भी पूरे राजपुताना में सबसे मान सम्मान के लिए जो जानी और सबसे वीरों की धरती कौन सी थी, वो मेवाड़ रियासत थी, जिसमें शुरू से लेकर के गुहादित्य यानी गुहिल से लेकर के और उसके बाद आपको महाराणा प्रताप तक एक से बढ़कर एक वीर इस धरती पर मिलेंगे मेवाड़ की धरती पर। तो चूँकि पूरा जो दूसरी रियासतें थी राजस्थान की, वो मेवाड़ का हमेशा से सम्मान करती थी, भले ही इनके आपस में युद्ध भी हुए हों, लेकिन सम्मान हमेशा करती थी कि कहा कि हाँ हम में से तो सबसे सम्मानीय जो योग्य है वो मेवाड़ रियासत है। तो अकबर के ये था कि अगर मेवाड़ अधीनता स्वीकार कर ले, महाराणा प्रताप अधीनता स्वीकार कर ले, तो सबके मन में जो है वो एक ऑटोमेटिकली ये हो जाएगा कि हाँ अब तो हम अधीन ही हैं। किसी के मन में भी अगर ख्याल आ रहा होगा तो भी नहीं आएगा। वो ही सेम चीज़ अभी भी बरकरार थी। मेवाड़ कई रियासतें राजस्थान की थी, वो नहीं चाहती थी कि मेवाड़ का विलय हो। उनको पता था कि अगर मेवाड़ का विलय हो गया तो फिर हमको तो मिलना ही पड़ेगा, क्योंकि कह देंगे कि जब मेवाड़ मिल गया तो तुम कौन सी खेत की चिड़िया हो। तो ये चीज़ है। तो शेष राज्यों का विलय आसान हो गया। चौथे चरण में जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर जैसी बड़ी और महत्वपूर्ण रियासतों का विलय कर वर्त राजस्थान का निर्माण हुआ। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को सरदार पटेल ने इसका उद्घाटन किया। मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह जी को महाराज प्रमुख और हीरालाल शास्त्री को प्रधानमंत्री बनाया गया। जयपुर को राजधानी घोषित किया। एकीकरण का यह सबसे महत्वपूर्ण चरण होने के कारण 30 मार्च को राजस्थान दिवस मनाते हैं।
तो ये है महत्वपूर्ण फैक्ट जो है। तो 30 मार्च को हम राजस्थान दिवस मनाते हैं और यहाँ आप ये पढ़ चुके हैं कि राज प्रमुख के पद को लेकर के जो जयपुर के मान सिंह हैं, इनमें और महाराणा भूपाल सिंह जी में विवाद हो गया था कि किसे महाराज, किसे राज प्रमुख बनाया जाए, क्योंकि राज प्रमुख ऑलरेडी कौन थे? भूपाल सिंह जी। और इनकी ये खुद की शर्त भी थी, जब तीसरा चरण होता है कि आजीवन मुझे ही राज प्रमुख रखा जाएगा। कह दिया था, ठीक है भाई, रख देंगे। अब यहाँ मान सिंह ने जो है जयपुर के, उन्होंने कहा, नहीं, मुझे बनाओ। तब जयपुर के शासक मान सिंह जो है, उनको बनाया गया राज प्रमुख। तो भूपाल सिंह जी को कहा कि आपका कद सबसे बड़ा है तो आपको हम इससे भी बड़ा पद देते हैं। आप सिर्फ़ राज प्रमुख ही नहीं, आपके नाम के साथ हम क्या लगा देंगे? महा। आप तो महाराज प्रमुख हो। तो फिर भूपाल सिंह जी ने कहा, चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। और हीरालाल शास्त्री को प्रधानमंत्री बनाया। जयपुर राजधानी बन गई। और बाकी भी जैसे मैंने आपको बताया कि शिक्षा विभाग बीकानेर को दे दिया, ये हाईकोर्ट उच्च न्यायालय जोधपुर को दे दिया, जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है वो इसको दे दिया। ये राजस्थान का जो हृदय है, कौन? अजमेर। तो उसे दे दिया गया रेवेन्यू वाला। और ये वन विभाग, ये खनिज विभाग, कई विभाग हैं जो इधर उधर कई रियासतों को दिए गए। संयुक्त वृहत राजस्थान। इस सारी प्रक्रिया के बीच मत्स्य संघ स्वतंत्र रूप से कार्य कर रहा था, लेकिन उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती क्षेत्र होने के कारण इसके बारे में फैसला करना आवश्यक था। इसलिए 15 मई 1948 को मत्स्य संघ का वृहत राजस्थान में विलय कर संयुक्त वृहत राजस्थान का गठन किया गया और शोभाराम जो शास्त्री हैं इनको मंत्रिमंडल में शामिल कर लिया गया। तो ये शोभाराम कुमावत है, ये शोभाराम कुमावत, तो ये ध्यान में रखिएगा इस चीज को। ये दरअसल हो सकता है इन्होंने हीरालाल शास्त्री जी हैं तो उनके नाम का शास्त्री ले लिया हो, और शोभाराम कुमावत है तो इनके नाम का शोभाराम लेकर के इन्होंने एक साथ लिख दिया शोभाराम शास्त्री। ये गलत टर्म हो गया, शोभाराम कुमावत है, शास्त्री नहीं है। तो तो मत्स्य संघ जो है इसको पहले बना करके अलग थलग जो है रख दिया गया था, क्योंकि उस समय ये कंफ्यूज था कि इसको हम मिलाएँगे किधर। तो उस समय इस सवाल के साथ इसको छोड़ दिया गया कि आपको या तो यूपी में मिलाएँगे या राजस्थान में मिलाएँगे। इस सवाल के साथ उस समय छोड़ दिया गया और बाद में यहां आकर इसका समाधान हो गया। कहां मिलेगा? क्या साहब राजस्थान में ही मिलेगा। और यहां भी जो भरतपुर, धौलपुर ये जो है ये आसानी से नहीं मिले, ये कुछ इधर यूपी की तरफ जाना चाहते थे।
लेकिन राजस्थान में मिल गए क्योंकि जनता जो है वो किधर मिलना चाहती थी? राजस्थान की तरफ। राजस्थान संघ विलय के इतने चरणों के पश्चात सिरोही के प्रश्न का समाधान करना शेष था कि उसका विलय राजस्थान में किया जाए अथवा तत्कालीन जो है वो बंबई प्रांत में शामिल किया जाए। तो अब जो छठा चरण है राजस्थान संघ, और वैसे पहली बार जो राजस्थान संघ ऑथेंटिक रूप से नाम है इसको राजस्थान संघ भी कह देते हैं। राजस्थान नाम जो है वो पूरी तरह से वैधानिक रूप से जो राजस्थान को मिला था पहली बार, वो छठे चरण में मिला था। और राजस्थान शब्द पहली बार एकीकरण में आता है दूसरे चरण में, और छठे चरण में नाम मिला था राजस्थान। विलय के इतने चरणों के पश्चात सिरोही के प्रश्न का समाधान करना शेष था, उसका विलय राजस्थान में किया जाए अथवा तत्कालीन बंबई प्रांत में शामिल किया जाए। 26 जनवरी 1950 को सिरोही की दो तहसीलें आबू और देलवाड़ा को बंबई राज्य में और शेष सिरोही को राजस्थान में मिला दिया गया। सिरोही की जनता दोनों तहसीलों का भी राजस्थान में विलय चाहती थी, अतः इस प्रकरण को राज्य पुनर्गठन आयोग को सौंपा गया। देखिए मित्रों, जो राजस्थान है तो ये सिरोही जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं वो दरअसल कहाँ के थे? गुजरात के, और गुजरात उस वक्त आता था बंबई प्रांत में। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का चूंकि गुजरात के रहने वाले थे, इनका थोड़ा मोह था इस चीज से कि ये सिरोही जो है इसको भी मैं मेरे गुजरात की तरफ मिला दूं, यानी बंबई प्रांत में। लेकिन जनता क्या चाहती थी, और सिरोही आप देखते हैं राजस्थान का इतिहास अगर आपने पढ़ा है तो सिरोही हमेशा से राजस्थान का ही हिस्सा रहा है। तो फिर इन्होंने क्या किया, आबू देलवाड़ा जो है उसको तो बंबई राज्य में मिला दिया, और सिरोही जो है से सिरोही आधा इधर का, इसको दे दिया राजस्थान को। तो फिर राजस्थान की जनता है, सिरोही की जनता, वो लगातार चाहती थी कि साहब हमें तो राजस्थान में मिलाओ। तो देखिए ये एक जनता का अपना लगाव होता ही है। आप अभी जैसे मैं आप देखते हैं कि लद्दाख को जब यूटी बनाया गया तो वहां के बारे में ये जानकारियां कितनी चीजें जनता को तब मालूम पड़ी कि जब से भारत आजाद हुआ है, जब से कश्मीर का भारत में विलय हुआ और जब से जम्मू कश्मीर को अलग से राज्य बनाया गया, लद्दाख के लोग तब से लगातार आंदोलन कर रहे थे पिछले सत्तर सालों से कि हमें यूटी बना दो, हमें जम्मू कश्मीर में नहीं रहना, हमें तो भारत सरकार को सौंप दो। तो एक जनता का भारत सरकार के प्रति कितना विश्वास है, इस हिंदुस्तान के प्रति विश्वास है। उनको पता है कि हम हमारी मांग रख सकते हैं इस देश में, हमारी कोई मांग नहीं भी मानी जाए तो हम विरोध कर सकते हैं, और भारत सरकार जो भी करेगी तो वो हमारे पक्ष में ही करेगी, जनता के लिए ही करेगी। ये एक विश्वास है इस हिंदुस्तान की धरती के लिए। सरकार कोई सी भी अलग अलग पार्टी की सरकार बनती है, कभी कांग्रेस कभी भाजपा, मतलब वो नहीं है कि कौन सी पार्टियों की सरकार है। मैं जो चीज समझाना चाह रहा हूं इसमें कि लोगों को इस पूरे हिंदुस्तान की धरती में जितना भी आप हिंदुस्तान जानते हैं, जितना समझते हैं, पूरे हिंदुस्तान के लोगों को, चाहे वो कहीं भी हो, आज उसको यह कह दिया जाए कि तुम्हें उस देश में मिला देंगे क्या, तो चाहे उनका रहने वाले जो हेड हो वो भले ही कहते हैं, लेकिन जनता नहीं साहब, हमको तो भारत में ही रहना है, हमको तो भारत में ही मिलना है। यह भारत के प्रति एक विश्वास है जनता का। और यहां भी आप देख लीजिए कि जनता जो ये भरतपुर धौलपुर का ये इधर की जनता मिलनी चाहती थी यूपी के साथ, अगर मैं राज्यों की बात करूं, जो जनता नहीं, यहाँ के जो शासक थे वो यूपी की तरफ मिलना चाहते थे, लेकिन जनता ने क्या कहा, जनमत संग्रह में आया कि नहीं साहब हमको तो नहीं मिलना यूपी में, हम तो राजस्थान में ही मिलेंगे। तो राजस्थान की जनता का भी राजस्थान के लिए कितना एक वो है कि नहीं हमको तो राजस्थान में ही रहना है। तो ये चीजें बहुत कुछ मायने रखती है। तो इस विवाद को क्या किया गया, फिर राज्य पुनर्गठन आयोग को सौंप दिया गया। वर्तमान राजस्थान का निर्माण। ब्रिटिश काल में अजमेर मेरवाड़ा एक केंद्र शासित प्रदेश था, अतः 1956 तक यह गैर श्रेणी का स्वतंत्र राज्य रहा। गैर श्रेणी से मतलब सी, जैसे ए बी सी, तो ए श्रेणी में जैसे ब्रिटिश प्रांत थे जहां डायरेक्ट अंग्रेजों का शासन था, बी श्रेणी में रियासतें थी, सी श्रेणी में थे केंद्र शासित प्रदेश। तो जैसे अजमेर मेरवाड़ा है, दिल्ली है, बलूचिस्तान है, कुर्ग है, तो ये सी श्रेणी का राज्य था 1956 तक। अंततः राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश के आधार पर इस क्षेत्र का भी राजस्थान में विलय किया गया। साथ ही आयोग की सिफारिश पर आबू व देलवाड़ा को भी राजस्थान में मिलाया गया। तो राज्य पुनर्गठन आयोग ने कहा कि साहब एक तो ये अजमेर मेरवाड़ा है, राजस्थान का हार्ट, राजस्थान का हृदय, राजस्थान का जिब्राल्टर, राजस्थान की कुंजी, इसको मिलाओ एक तो राजस्थान में, क्या ठीक है साहब मिला दिया। सातवें चरण की बात कर रहे हैं। और क्या ये राजस्थान वाले छह साल से विरोध कर रहे हैं, यानी 1950 में छठा चरण था, 26 जनवरी 1950 और 1 नवंबर 1956, तो आप देख लीजिए कि बीच में छह साल का गैप, छह साल तक लोग आंदोलन करते रहे कि साहब ये आबू और देलवाड़ा को भी इधर मिलाओ, तो आबू देलवाड़ा को भी मिला लिया गया। राज्य पुनर्गठन आयोग की सिफारिश पर किसकी अध्यक्षता में, फजल अली की अध्यक्षता में बना था। मध्य प्रदेश से लगी सीमा का भी पुनर्निर्धारण किया गया। मध्य प्रदेश के सुनेल टप्पा को जो है वो राजस्थान में मिलाया गया और सिरोंज जो है उसको एमपी को दे दिया गया, क्योंकि इनकी थोड़ी क्षेत्र की दूरी इस तरह से थी कि जो सुनेल टप्पा है अधिकार एमपी का था लेकिन ये था राजस्थान की तरफ, तो इसको हमने कहा कि चलो इसको हम ही जो है हमारे पास रख लेते हैं। सिरोंज जो था अधिकार राजस्थान का था लेकिन थोड़ा एमपी की तरफ पड़ता था, तो फिर हमने कहा भाई ये तुम्हारी तरफ ये पड़ता है, चलो इसको तुम रख लो, ये सुनेल टप्पा इधर पड़ता है, अधिकार तुम्हारा, इसको हम रख लेते हैं।
तो ठीक है भाई, चलो, ये तुम ले लो, ये हमको दे दो। तो ये एकीकरण पूरा हुआ। एक नवंबर 1956 को राजस्थान का एकीकरण पूरा हुआ। राज प्रमुख का पद समाप्त कर दिया गया और राज्य के प्रथम राज्यपाल के रूप में गुरु मुख निहाल सिंह जी को शपथ दिलाई गई। तो ये राजस्थान का एकीकरण कंप्लीट होता है। तो ये चैप्टर जो है, ये काफ़ी बड़े चैप्टर हैं। ये संख्या में भले नाइन्थ क्लास में चार चैप्टर और दसवीं क्लास में भले तीन चैप्टर हो, लेकिन ये बहुत बड़े बड़े चैप्टर हैं। तो अभी और भी इसका वीडियो आएगा। तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे। वीडियो को लाइक किया कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट इसके टॉपिक के साथ, राज्यों का पुनर्गठन। और आप इन वीडियो को बहुत ध्यान से देख रहे हैं, इसका लाभ आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके से मिलेगा। मैं यूट्यूब पे कई बार कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछता हूँ जो मैंने ऑलरेडी इनमें मैं आपको समझाता हूँ। और 80 परसेंट से ऊपर विद्यार्थी वहाँ गलत करते हैं। मैं समझ आता हूँ, ये वो विद्यार्थी हैं जो कभी ये वीडियो नहीं देखते, जो यहाँ इन किताबों को पढ़ा रहे हैं। जनवरी में पढ़ाना शुरू किया था और ये सितंबर का मंथ आ चुका है। एक बहुत बड़ा जो है वो लंबा टाइम पीरियड होता है ये। तो जो विद्यार्थी, और वैसे आपकी नाइन टेंथ पूरी हो जाएगी तो जो सिक्स से टेंथ की जिस विद्यार्थी ने मेरे साथ में यहाँ किताबें कंप्लीट की है, उसके बेसिक फंडामेंटल इतने मज़बूत हो जाएँगे, वो इन 80 परसेंट वालों में कभी नहीं आएगा जो क्वेश्चन को गलत करते हैं। अगर मान लीजिए दस हज़ार विद्यार्थियों ने वोटिंग पोल किया है तो अस्सी अस्सी पिचासी पिचासी परसेंट विद्यार्थी उस क्वेश्चन को वहाँ गलत कर रहे हैं। तो मैं समझ जाता हूँ कि इन विद्यार्थियों ने कभी ये वीडियो देखे ही नहीं। ठीक है, वो चैनल को उन्होंने कर रखा है क्या? कि चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन पे भी क्लिक कर रखा होगा, लेकिन वो रेगुलर पढ़ते नहीं है, वो सिर्फ़ उन्होंने बस सब्सक्राइब कर ही रखा है। तो जो विद्यार्थी लगातार इतने समय से जुड़ा हुआ है, रेगुलर वीडियो देखता है, तो उसकी तैयारी बहुत ज़बरदस्त इतनी स्ट्रांग होगी। और ये सब किताबें के पढ़ने के साथ में, और जो वहाँ सिक्स से टेंथ की जो हमने टेट सीरीज़ चला रखी है, वो भी आपकी अब दो, एक दो पेपर और हैं, वो कंप्लीट हो जाएगी। 130 पेपर जो हैं वो आपके कुल वहाँ बने हैं। जो सिक्स से टेंथ की एसएसटी की टेस्ट सीरीज़ जो चला रखी है, उसमें सिक्स से लेकर के टेंथ तक हिस्ट्री, ज्योग्राफी और पॉलिटी टोटल 130 पेपर बने हैं। और इसमें वो पेपर आपके लिए नोट्स का काम भी करेंगे कि उनमें मैटर इस तरीके से दिया गया है कि आपकी इन किताबों का ये कंटेंट, जो मेन मेन कंटेंट है, वो भी उनमें कवर हो, प्लस आप बार बार उनको पढ़ते रहें। और ये 130 टेस्ट पेपर कंप्लीट हो गए। अब जो रीट एसएसटी की 1 से 12 तक जो यूनिट है, रीट एसएसटी में जो 1 से 12 यूनिट है जिसमें आपके 60 क्वेश्चन आते हैं, तो वो पूरी तरह से अकॉर्डिंग टू रीट, पूरी तरह से एग्ज़ाम के अकॉर्डिंग जो उसमें क्वेश्चन बना करके और जो है उस फॉर्मेट में आपके सामने रखेंगे, जो विद्यार्थी जिन्होंने टेट सीरीज़ ज्वाइन कर रखा है। तो जो विद्यार्थी इस तरीके से सारा ये बैलेंस करके और जैसा मैं कह रहा हूं उस तरीके से अगर पढ़ाई कर रहा है, तो कोई कारण ही नहीं है कि उसका सिलेक्शन नहीं हो। ये समय मिल रहा है, आप लकी हो कि आपको इस समय इतना समय मिल रहा है कि जब वैकेंसी आई हुई भी नहीं है। कई बार विद्यार्थी बार बार कहते हैं, वैकेंसी आ नहीं रही है, वैकेंसी आ नहीं रही है। क्वेश्चन मैं जब पूछता हूं कभी, जैसे यहां नहीं, इस पे नहीं, इन वीडियो में नहीं, नॉर्मल यूट्यूब पे अगर मैं क्वेश्चन कोई पोस्ट करता हूं, अस्सी अस्सी परसेंट विद्यार्थी गलत जवाब दे रहे हैं। वैकेंसी आ भी गई तो क्या होगा उससे? एक बेसिक से क्वेश्चन का जवाब अगर वहां बेसिक कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है तो अगले को क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के देना है और वहीं वो तड़ीना ये गिरा। भाई क्वेश्चन घुमाना बहुत आसान है। मैं भी कई बार क्वेश्चन देता हूं, कोई क्वेश्चन हार्ड थोड़ी होता है। मैं जब उसको बताता हूं तब आपको लगता है अरे बहुत ईजी था ये तो। तो ये तो एग्जामिनर के बाएं हाथ का खेल है, थोड़ा सा उसको घुमा देगा। जिसके कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हैं, जिसने इन किताबों को बहुत अच्छे से समझ रखा है। कुछ विद्यार्थी करते हैं कि हमने पढ़ ली, पढ़ ली, कैसे पढ़ ली, हमने सिक्स से टेंथ की एक बार तो पूरी कर दी। ऐसे पूरी करना नहीं होता है। ये एक बार पढ़ करके छोड़ने वाली किताबें नहीं है। ये तो रेगुलर है कि जैसे खाना डेली खाते हो, ऐसा थोड़ी कि आज खाना खा लिया आप जिंदगी में खाना ही नहीं खाओगे। सिक्स से टेंथ की किताबें वो किताबें हैं जिनको आपको रेगुलर पढ़ो, रिवीजन करो, बार बार पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो। आपकी आत्मा, आपका शरीर, आपकी किताबें, ये एक हो जानी चाहिए ये, तब वहां सौ परसेंट सिलेक्शन होगा। पंद्रह पंद्रह लाख विद्यार्थी बैठेंगे, वहां तीस इकतीस हजार में सिलेक्शन करवाना कोई इतना भी आसान काम नहीं है। तो जो विद्यार्थी कंटिन्यू हर चीज को फॉलो करता है, हर चीज को मानता है, वो निश्चित रूप से अपने सिलेक्शन के बहुत नजदीक हैं। और यहां यूट्यूब पे जैसे जो रेगुलर विद्यार्थी ये वीडियो देखते हैं, लगभग चार साढ़े चार हजार विद्यार्थी आप बच्चे हैं जो डेली रेगुलर इन वीडियो को देखते हैं, यानी चौबीस घंटे में लगभग चार साढ़े चार हजार विद्यार्थी देख लेते हैं। तो इनमें काफी विद्यार्थी ऐसे हैं जिनको लेकर के मैं अब सौ परसेंट श्योर हूं, भले ही मैं उनको नहीं जानता, उनकी शक्ल मैंने नहीं देखी, भले ही उन्होंने मेरी शक्ल नहीं देखी हो, लेकिन मैं श्योर हूं कि जब भी REET की वैकेंसी आएगी ये विद्यार्थी सौ परसेंट सिलेक्ट इनका होगा, सौ परसेंट सिलेक्टेड होंगे वो। ये पता हो जाता है। हालांकि ऑफलाइन में आंखों के सामने पड़ता है तब तो डेली वहां पूछते हैं, तो वहां तो बिल्कुल ही शुरू के पांच दिन में पता पड़ जाता है कौन सिलेक्ट होगा और कौन नहीं होगा, कौन थोड़ी और मेहनत करे तो हो जाएगा और कौन दस जन्मों तक भी कोचिंग करता रहे उसका नहीं होगा। ये सब पता चल जाता है। टीचर अगर ध्यान से पढ़ाने वाला हो मेहनत से, उसको पांच दस दिन में सब पता चल जाता है। तो यहाँ रेगुलर जो विद्यार्थी हैं डेली यहाँ लिखते हैं, क्वेश्चन उनसे पूछते हैं, कमेंट करते हैं, कई बार वो भी क्वेश्चन पूछते हैं, तो ये सब चीजों से काफी हद तक जो है कहीं ना कहीं आइडिया हो जाता है। और मैं भी यहाँ काफी विद्यार्थियों को लेकर के इस चीज को लेकर के अब श्योर हूं कि जो विद्यार्थी इतने पिछले सात आठ महीनों से, आठ नौ महीनों से जो रेगुलर यहाँ जुड़े हुए हैं, उनको लेकर के मैं सौ परसेंट श्योर हूं। कई विद्यार्थियों को लेकर के, काफी विद्यार्थी हैं जिनको लेकर के मुझे लगता है कि हाँ इनका सौ परसेंट सिलेक्शन होगा।
तो ये चीजें हैं, तो इसी तरह से पढ़ते रहिएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, बाकी बातें हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।